देखिए, सरफराज धोखा दे या ना दे, लेकिन Sarfaraz Khan को धोखा जरूर मिलता है। Sarfaraz Khan इंडियन क्रिकेट की बहुत बड़ा नाम है, जिन्होंने डोमेस्टिक क्रिकेट में भर भर के रन बनाए हैं। इन्हें कहा जा रहा था इंडियन क्रिकेट का ड्रोन बैटमैन। लेकिन दोस्तों, Sarfaraz Khan ने इतना रन बनाने के बावजूद उन्हें इंडियन टीम में मौका नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से पूरा india में बल्कि पूरे दुनिया में चर्चा चल रहे थे। और दोस्तों, फिर Sarfaraz Khan इसलिए चर्चे में आए क्योंकि इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज में Sarfaraz Khan का डेब्यू हो गया और उन्होंने अपना पहला ही मैच में शानदार अर्धशतक लगाए और शतक भी बन सकता था, लेकिन रविंद्र जडेजा ने उन्हें रन आउट कर दिया और उसके बाद आखिरी दो इनिंग्स में उन्होंने और दो अर्धशतक लगाए। इस तरह से इंटरनेशनल क्रिकेट में भी Sarfaraz Khan छा गए और उनकी चर्चा चारों ओर होने लगे और दुनिया कहने लगे, आप इतने शानदार बल्लेबाज को कहां छुपा के रखा था। दोस्तों, Sarfaraz Khan आखिरी बार तब चर्चे में आया था जब उन्होंने इंग्लैंड जैसा बड़े टीम के खिलाफ शानदार प्रदर्शन करके दिखाए थे, मौके पे चौका लगाए थे। लेकिन दोस्तों, आप एक बार फिर Sarfaraz Khan चर्चे में हैं। आपको लग रहा होगा क्यों? दोस्तों, Sarfaraz Khan को bangladesh के खिलाफ टेस्ट सीरीज में मौका जरूर मिला है, लेकिन उन्हें प्लेइंग 11 में जगह नहीं मिलेगी। और दोस्तों, क्यों Sarfaraz Khan को प्लेइंग 11 में जगह नहीं मिलेगी, मैं इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा। मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, bangladesh के खिलाफ जिस तरह की Team India की सिलेक्शन हुई है, नंबर पांच पर Sarfaraz Khan या फिर klrahul को खिलाया जा सकता है। इसलिए टीम मैनेजमेंट ने, रोहित शर्मा ने यह फैसला लिया कि पांच नंबर पे बल्लेबाजी करेंगे klrahul और Sarfaraz Khan को प्लेइंग 11 में जगह नहीं मिलेगी और वो खेलते रहेंगे duleep Trophy. KL Rahul team India की बहुत पुराना खिलाड़ी है और बहुत एक्सपीरियंस है उनके पास और बहुत भरोसेमंद खिलाड़ी है, लेकिन Sarfaraz Khan भी किसी से कम नहीं है। Sarfaraz Khan ने अपना पहला ही सीरीज में जिस तरह से बल्लेबाजी करके दिखाई, उन्हें तो मौका मिलना चाहिए था, लेकिन मजबूर है रोहित शर्मा, मजबूरी में klrahul को मौका देना पड़ रहा है। दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज में Sarfaraz Khan को केवल दो मैच में ही मौका मिला था और दोनों मैच में ही Sarfaraz Khan ने कमाल की बल्लेबाजी करके दिखाए थे, फिर भी उन्हें Team India से बाहर रहना पड़ेगा, प्लेइंग 11 से बाहर रहना पड़ेगा। दोस्तों, ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि duleep Trophy की दूसरा राउंड में Sarfaraz Khan का नाम शामिल कर लिया गया है, यानी duleep Trophy वो कंटिन्यू करेंगे और इंडियन टीम के साथ वो नहीं जाएंगे।
और दोस्तों KLrahul का नाम duleep Trophy से मिटा दिया गया है, यानी वो जाएंगे सीधा Team India में, वहां खेलेंगे। इसका मतलब Sarfaraz Khan को मिला है धोखा, नहीं मिला है मौका। दोस्तों Sarfaraz Khan की मौका ना मिलने पर आपको क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्या Sarfaraz Khan को मौका मिलना चाहिए था या फिर नहीं? दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या Sarfaraz Khan की इतने शानदार प्रदर्शन के बावजूद उन्हें Team India से बाहर निकाल देना चाहिए या फिर KLrahul को प्लेइंग 11 में लेना चाहिए और आगे आने वाले मैच में भी खिलाना चाहिए? दोस्तों भले ही Sarfaraz Khan को धोखा मिला है, लेकिन उनकी छोटे भाई Musheer Khan, जिन्होंने duleep Trophy की अपना पहला ही मैच में पहला इनिंग्स में 181 रन की कमाल की पारी खेली है, उनको india ए टीम में जगह मिल गई है, जो टीम ऑस्ट्रेलिया की दौरा करेंगे। दोस्तों आपको बता देते हैं कि इस साल के अंत में जब Team India ऑस्ट्रेलिया जाएंगे तब india ए भी ऑस्ट्रेलिया जाएंगे, 3 मैच खेलेंगे और वहां पर शामिल होंगे Musheer Khan. दोस्तों बीसीसीआई मुशीर की फील्डिंग, बैटिंग और गेंदबाजी की मुरीद हो गई है, इसीलिए india ए की पहला खिलाड़ी जिनको सिलेक्ट किया गया है वो है Musheer Khan. दोस्तों आपको बता देते हैं Musheer Khan ने duleep Trophy की अपना पहला ही इनिंग्स में 373 गेंदे खेले थे, 181 रन बनाए थे और इस तरह से अजीत अगरकर की नजरों में आ गए थे और उन्होंने Musheer Khan को सिलेक्ट कर लिया है india ए के लिए। दोस्तों अगर Musheer Khan की ऑस्ट्रेलिया दौरा अच्छा रहते हैं तो Musheer Khan अगले कुछ महीनों में Team India में खेलते हुए आप देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों फिलहाल हम अपना फोकस bangladesh के खिलाफ सीरीज में वापस ले आते हैं। दोस्तों आपके हिसाब से bangladesh के खिलाफ Team India की प्लेइंग 11 क्या होना चाहिए कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो दोस्तों यही तक था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय।